वेल, मेरा नाम है amit pathak और आप देख रहे हैं यूपी की टॉप ट्रेंडिंग न्यूज। आपके लिए लेकर आए हैं कुछ खास खबर। टॉप ट्रेंडिंग न्यूज है, योगी सरकार के कुछ वादे हैं जो पूरे होने वाले हैं। अक्टूबर महीना बस बीतने वाला है और नवंबर महीने की शुरुआत है। ऐसे में आपको कई सारे लाभ इस बार मिलेंगे। सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि अगर आप एक युवा है, स्कूल में पढ़ते हैं तो 35 लाख युवाओं को सरकार स्मार्टफोन टैबलेट देने वाली है। वहीं पर अरहर की दाल महंगी हुई है, गोल्ड सिल्वर के प्राइस के बारे में जानेंगे। 15 किस्त को लेकर अब तक का सबसे बड़ा अपडेट आ गया है, ये भी जानेंगे। वहीं पर रोज दस हजार रुपए जुर्माने के लिए हो जाइए तैयार, क्योंकि सरकार ने एक नया नियम जारी किया है। वहीं पर छाया रहेगा कोहरा, बढ़ेगी ठंड, बदलने वाला है यूपी का मौसम। हर एक खबर, हर एक जानकारी आपके काम की है। इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि पराली जलाने वाले किसानों को अब उनकी आय बढ़ाने के लिए भी कई सारी चीजें शुरू की जा रही हैं। जानेंगे पूरा अपडेट, बने रहिए आप हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं। तो योगी सरकार यूपी के 35 लाख युवाओं को देगी स्मार्टफोन और टैबलेट। 3600 करोड़ का बजट जारी हो गया है। कब और कैसे मिलेगा इसको आप जान लीजिए। उत्तर प्रदेश के युवाओं को स्मार्टफोन और टैबलेट बांटने की प्रक्रिया जुलाई से शुरू होने की बात कही गई थी, लेकिन ये पूरा नहीं हो पाया। लेकिन अभी मंगलवार को स्मार्टफोन टैबलेट के खरीद के लिए कमेटी की बैठक हो गई है। आपको बता दें, रेट फाइनल कर लिया गया है। दस हजार रुपए का स्मार्टफोन है जो सरकार को नौ हजार नौ सौ बहत्तर रुपए का पड़ेगा, लेकिन छात्रों को ये फ्री मिलेगा। आपको बता दें, कंपनियों की तरफ से स्मार्टफोन टैबलेट की सप्लाई भी हो चुकी है। बस अब विद्यालयों में पहुंचने वाला है और इसके बाद आपको वितरण किया जाएगा। हालांकि विद्यालय की तरफ से कुछ फॉर्म वगैरह भी भराए जा सकते हैं। IT and electronic विभाग के वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक जरूरत पड़ने पर बजट में और भी रकम की व्यवस्था की जाएगी, जिससे सभी छात्रों को टैबलेट स्मार्टफोन मिल सके। दोस्तों आपको बता दें, पहले से ज्यादा अपग्रेड होगा स्मार्टफोन, यानी कि चार हजार एम एच की बैटरी जो है वो पांच हजार एम एच की बैटरी बन जाएगी। ऑपरेटिंग सिस्टम को भी एडवांस बना दिया गया है। कैमरा भी इनका काफी खास होगा। वही टैबलेट की रैम भी बढ़ा दी गई है। इससे पहले टैबलेट जो है वो तीन जीबी का था, जो अब चार जीबी का कर देंगे, यानी कि कई सारी चीजों का बदलाव भी इस बार देखने को मिलेगा। बाजार में चिप की कमी होने की वजह से सप्लाई कम हो रही है, तो कुल मिलाकर विद्यालयों को ये सारी चीजें स्मार्टफोन टैबलेट वगैरह बांटी जाएगी। इसके लिए फॉर्म भराया जाएगा। आपका अटेंडेंस जरूरी है। विद्यालय से संपर्क बनाए रखिए। तो हींग की खेती से बदल जाएगी किस्मत, होगी अंधाधुंध कमाई। जानिए कैसे शुरू करें। अगर आप भी चाहते हैं कि अपने बिजनेस में खूब सारा पैसा आप कमा लें, तो एक्सपर्ट ने इसको सबसे बेहतर बिजनेस बताया है। दरअसल दोस्तों, अगर आप भी बिजनेस करने का प्लान बना रहे हैं तो हम आपको एक ऐसा बिजनेस बता रहे हैं जिसमें भारत में भारी डिमांड है, लेकिन इसका उत्पादन कम है। मांग को पूरा करने के लिए भारत दूसरे देशों से आयात करता है। या एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके बिना भारत की रसोई यानी किचन में काम अधूरा ही रहता है। दरअसल हम बात कर रहे हैं हींग की। हींग की खेती भारत में नहीं होती है, लेकिन अब देश में हींग की खेती शुरू हो गई है। इसकी शुरुआत हिमाचल प्रदेश से हुई है। अगर आप भी आज के इस अर्थयुग में बेहतर कमाई करना चाहते हैं तो हींग की खेती से जुड़ जाइए और लाखों रुपए आसानी से आप कमा सकते हैं। आपको बता दें, भारत में शुद्ध हींग की कीमत लगभग पैंतीस हजार रुपए है और चालीस हजार रुपए प्रति किलो लगभग बिक रही है। इसलिए वैज्ञानिकों को लगता है कि हींग की खेती से किसानों को जोरदार फायदा होगा। ऐसे में आप चाहें तो इसकी खेती कर सकते हैं। दो हज़ार बीस से भारत में इसकी खेती शुरू हुई है। हींग की खेती से लोग मोटी कमाई कर रहे हैं। कंपनियों के साथ आप टाई अप भी कर सकते हैं।
वही दोस्तों, सरकार की सख्ती के बावजूद भी दाल महंगी हो रही है। अरहर का दाल दो सौ रुपए किलो के पार पहुंच गया है। तमाम ऐसी कई दालें हैं जो अब महंगी हो गई हैं। सरकारी प्रयासों के बावजूद अरहर की दाल महंगी हो गई है, इसमें राहत नहीं मिली है। खुदरा बाजार में इसके भाव दो सौ रुपए प्रति किलो के पार हो चुके हैं। हालांकि बीते कुछ दिनों में मंडियों में अरहर की थोक कीमतों में नरमी देखी जा रही है, जिसका असर आगे अरहर की खुदरा कीमतों पर देखने को मिलेगी। सरकार ने अरहर की दाल की कीमतों को नियंत्रित करने के लिए स्टॉक लिमिट, स्टॉक की जानकारी देने से उपाय किए हैं। आपको बता दें, साथ ही आयात को भी बढ़ावा दिया है। अरहर के साथ अन्य दालों की खुदरा कीमतों में भी तेजी का रुख देखने को मिला है। दिल्ली में अरहर की औसत खुदरा कीमत आप यहां पे देख सकते हैं, जो एक सौ पैंसठ थी वो एक सौ सतहत्तर हो गई है। मध्य प्रदेश में एक सौ छियालीस से एक सौ बावन हो गया है। महाराष्ट्र में एक सौ बासठ से एक सौ उनहत्तर हो गया है। उत्तर प्रदेश में एक सौ चालीस से एक सौ छियालीस के आसपास हो गया है। तमाम ऐसी कई और दालें हैं जो महंगी हो गई हैं, चाहे वो उड़द की दाल हो या मूंग की दाल हो या चने की दाल हो, सबकी कीमत बढ़ गई है। चलिए जान लेते हैं गोल्ड सिल्वर प्राइस के बारे में, क्योंकि दशहरे के बाद सोने के रेट में चांदी की रफ्तार थम गई है। यूपी में जानिए क्या है 10 ग्राम गोल्ड सिल्वर का प्राइस। दरअसल आपको बता दें, सोना चांदी के भाव में उतार चढ़ाव देखने को मिलता है और आज भारत में 22 कैरेट 10 ग्राम का सोना जो है वो लगभग छप्पन हजार सात सौ का मिलेगा। बीते दिन छप्पन हजार पांच सौ का था, यानी दो सौ रुपए महंगा हुआ है। वहीं पे आपको बता दें, 24 कैरेट सोने का कीमत जो है इकसठ हजार आठ सौ चालीस रुपए दस ग्राम है। बीते दिन इसकी कीमत इकसठ हजार छह सौ की थी। लखनऊ में बाईस कैरेट और चौबीस कैरेट सोने का दाम आप यहाँ पे देख सकते हैं। गाजियाबाद में भी रेट आप देख सकते हैं। इसके साथ ही नोएडा का भी रेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिलहाल जो चांदी का रेट है वो पचहत्तर हजार सौ रुपए था, जो अब चौहत्तर हजार छह सौ का है, यानी कीमत में कमी आई है। तो किसान निधि को लेकर बड़ा अपडेट आ गया है। 15 किस्त का पैसा कब आएगा, किस महीने में, क्योंकि अक्टूबर का महीना बीतने वाला है, नवंबर महीने की शुरुआत होने वाली है, तो ऐसे में कब मिलेगा किसान निधि का पैसा, आइए जानते हैं। दरअसल 14 किस्त जो जारी हुई थी वो जुलाई में मिली थी। ऐसे में जुलाई के बाद अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, ये नवंबर महीना चौथा महीना होगा और हर चौथे महीने पर किसान निधि जारी होती है। ऐसे में धनतेरस है, छोटी दिवाली, बड़ी दिवाली, तमाम बड़े त्यौहार पड़ रहे हैं, जिस वजह से सरकार यानी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की फिफ्टीन किस्त का पैसा नवंबर के पहले सप्ताह तक ट्रांसफर करेगी। मीडिया रिपोर्ट में यही जानकारी दी जा रही है। गौर करने वाली बात यह है कि सरकार ने अभी तक किस्त के पैसों को लेकर आधिकारिक घोषणा नहीं की है, लेकिन बात यही सामने आ रही है। आप पीएम किसान के पोर्टल पर अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल 15 किस्त का पैसा जो है वो लगभग 10 तारीख तक तो मिल जाएगा नवंबर में, क्योंकि इसके बाद धनतेरस, दिवाली, कई सारे त्यौहार पड़ रहे हैं, जिससे सरकार चाहेगी कि किसानों को उनका आर्थिक लाभ मजबूत बने। वहीं किसान निधि को लेकर एक और बड़ी जानकारी है। 15 किस्त से पहले बड़ा अपडेट आ गया है, किसानों को पैसा वापस करना पड़ेगा, यानी जो अवैध तरीके से पैसा लिए हैं, जो लोग किसान निधि का पैसा प्राप्त करने लायक नहीं थे, उसके लाभार्थी नहीं थे, उन लोगों को यह पैसा नहीं मिलेगा। इकतीस मार्च दो हजार तेईस से वसूली का अभियान चल रहा है और अभी ये और चलेगा। पिछले दिनों सरकार ने ऑडिट कराया था कि इसमें यह सामने आया है कि देश भर में पीएम किसान के करोड़ों लाभार्थी गलत तरीके से योजना का लाभ उठा रहे हैं। ई केवाईसी होना जरूरी है, तभी पैसा आएगा, और साथ ही भूलेख का सत्यापन होना भी जरूरी है।
वहीं पराली से यूपी के किसानों को बढ़ेगी आय, रोजगार भी देगी योगी सरकार, जानिए कैसे। दरअसल दोस्तों, यूपी में पराली जलाने से होने वाले प्रदूषण को निजात मिलने वाली है, साथ ही इसको किसानों की आय भी बढ़ेगी। पराली से कंप्रेस्ड गैस यानी सीएनजी का उत्पादन होगा, जिससे आय के साथ साथ बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार भी मिलेगा। जी हां, आपको बता दें इसका इस्तेमाल होने वाला है, पैदावार के सेवन से बेहतर स्वास्थ्य सुनिश्चित होगा। सीएम योगी ने प्रदेश में जैव ऊर्जा को प्रोत्साहित करने के लिए जैव ऊर्जा नीति 2022 को जारी किया है। योगी सरकार हर तहसील में बायोगैस प्लांट का लक्ष्य रखा था। हालांकि आपको बता दें 100 लोगों तक को रोजगार मिलेगा, लेकिन आपको बता दें अगर आप पराली जलाते हैं, उसका धुआं फैलता है, तो ये आप जान लीजिए कि पंद्रह हजार रुपए तक आपको जुर्माना देना पड़ेगा। यानी सरकार जहां पर लाभ दे रही है वहां पर कड़ाई भी कर रही है, इस वजह से आप पराली न जलाएं। अच्छा, वहीं पर विजयदशमी पर श्री राम का राज तिलक कर बोले सीएम योगी, राम राज्य की आधारशिला है जन कल्याणकारी योजनाएं। जी आपको बता दें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि डबल इंजन सरकार की जन कल्याणकारी योजनाएं राम राज्य की आधारशिला हैं। राम राज्य में दुख का कोई स्थान नहीं है, इसलिए सरकार आदिदैविक, आदि भौतिक और आध्यात्मिक तीन प्रकार के दुख से जनता को मुक्त करने के लिए प्रयास कर रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि 500 वर्ष के लंबे इंतजार के बाद जब प्रभु श्री राम अपने भव्य मंदिर में विराजमान होने जा रहे हैं, तो उससे पहले उनके राम राज्य के आदर्श को अपनाते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने करोड़ों गरीबों को उनको घर मिला है, शौचालय मिला है, अन्न मिला है, स्वास्थ्य सुरक्षा मिली है। यह पीढ़ी सौभाग्यशाली है। वहीं दोस्तों, यूपी के गांवों में खत्म हो जाएगा जमीन का विवाद, योगी सरकार देने जा रही है यह सुविधा। जी हां, उत्तर प्रदेश के गांवों में जमीन का विवाद अब खत्म होगा। दरअसल यूपी में राजस्व परिषद शहरों की तरह गांवों में भी संपत्तियों के म्यूटेशन यानी नामांतरण की सुविधा देने जा रही है। इसका मकसद संपत्तियों के बंटवारे को लेकर होने वाले विवादों को समाप्त करना है और न्यायालय में चल रहे मामलों में कमी लाना है। तो दोस्तों, दशहरा हुआ या दिवाली हुई, रेलवे चला रहा है स्पेशल ट्रेन। यूपी बिहार से दिल्ली और गुवाहाटी आना जाना आसान हो जाएगा। दशहरे के बाद दिवाली और छठ पूजा पर घर पर आने वाले लोगों के मद्देनजर रेल प्रशासन ने दिल्ली, पटना, गुवाहाटी के लिए स्पेशल ट्रेनें चलाई हैं। ये ट्रेनें एक एक फेरा लगाएंगी। ये सभी ट्रेनें कानपुर के गोविंदपुरी स्टेशन से होकर चलेंगी। इन ट्रेनों के चलने से त्योहारों पर उमड़ने वाली भीड़ से राहत मिल सकेगी। जिन लोगों को अभी तक रिजर्वेशन नहीं मिल सका है वह इनमें यात्रा कर सकते हैं। माना जा रहा है कि दिवाली के मौके पर अभी कई अन्य ट्रेनों को भी चलाने की घोषणा होगी। तो यूपी में बदलने वाला है मौसम, क्योंकि अब आपको देखने को मिलेगा कोहरा। जी हां, कोहरा छाए रहेगा, बढ़ जाएगी ठंड। दरअसल दोस्तों आपको बता दें अगले सप्ताह से लोगों को कोहरा देखने को मिलेगा, यानी कि जब नवंबर की शुरुआत होगी अगले सप्ताह से राजधानी लखनऊ समेत कई जिलों में कोहरा छाने का पूर्वानुमान है। हालांकि अभी भी कुछ गांवों में कोहरा वगैरह देखने को मिल रहा है, हालांकि यह हल्का कोहरा होगा। फिलहाल आपको बता दें दिवाली से पहले ही इस साल लोगों को कोहरा नजर आने लगेगा। यह पूर्वानुमान लखनऊ मौसम केंद्र का है, क्योंकि अगले सप्ताह से तापमान गिरने का पूर्वानुमान है, जिससे ठंड बढ़ेगी और कोहरा देखने को मिलेगा। हालांकि यह कोहरा रात बारह बजे के बाद और सुबह सात बजे तक देखा जा सकेगा।
तो रोज दस हजार रुपए जुर्माना देने के लिए कस लीजिए कमर, गैर मान्यता मदरसों के लिए जारी हुआ है सरकारी फरमान। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में गैर मान्यता प्राप्त मदरसों और विद्यालयों को लेकर प्रशासन ने सख्त रुख अपनाया है। आपको बता दें, जनपद में हुए सर्वे में गैर मान्यता प्राप्त मदरसों की संख्या बढ़ी हुई मिली है, यानी लगभग दस हजार रुपए का रोजाना जुर्माना लगेगा। तो दोस्तों, ये कुछ एक जानकारी थी जो आपके साथ शेयर की गई है, जिससे आपको लाभ मिल सके, आपको दैनिक जीवन के बारे में पता हो सके, चाहे वो आपके लाभ का हो या होने वाले नुकसान का हो, सारी जानकारी आपको दी गई है। I hope कि आपको ये पसंद आया होगा। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।